नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का spy tutorial में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। आज आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक Electrostatic Potential Energy लेके आया हूं, जो आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके लिए एक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। शांति से पूरा लेक्चर देखिएगा, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं इसके बाद आपका एक भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा, चाहे वो आपका JEE हो या NEET हो या आपका बोर्ड का एग्जाम हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए सेशन स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Electrostatic Potential Energy के बारे में। तो चलो यार समझते हैं कि आखिर ये Electrostatic Potential Energy है क्या। इसके बारे में हमने ऑलरेडी देख चुका है। आज उसी के एप्लीकेशन से एक नया टर्म डेवलप करेंगे जिसका नाम देंगे Electrostatic Potential Energy. इसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे? कैपिटल यू से। बोलो कुछ भी डाउट? देखो इसके पहले मैं आपको रिकॉल करा देता हूं कि अगर हमारा मानो कोई चार्ज होता था क्यू यहाँ पे, और हमसे आर दूरी पर यहाँ पे अगर हमसे पूछा जाता था क्या यहाँ पे हमारा Electric field कितना है, आप क्या लिखते थे? Electric field E vector equal to, बोलो क्या लिखोगे? भूल गए कि याद है, के क्यू बाई आर स्क्वायर होता था कि नहीं यहाँ पे, और इसकी डायरेक्शन इधर होती थी टुवर्ड्स। और अगर यहीं पे हमें पोटेंशियल लिखना हो, पोटेंशियल, पोटेंशियल डिफरेंस की बात नहीं कर, अगर हमें यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस लिखना हो तो कितना होगा पोटेंशियल डिफरेंस? होगा के क्यू बाई आर. याद है कि भूल गए? ये दो चीजों को हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था, I hope आपको याद होगा। अब चलो यार समझते हैं। अगर आपको क्लास इलेवेंथ याद होगा, आप बताओ कि पोटेंशियल energy सिंगल पार्टिकल का हम निकाल सकते हैं कि नहीं? हम सिंगल पार्टिकल का potential energy नहीं निकाल सकते। जब भी आएगा ये पोटें-, ये डिफरेंस आएगा, तो आज के सेशन में मैं जहां भी potential energy बोलूं वो मतलब चेंज इन potential energy की बात होगी। समझ में आया कि नहीं? यहाँ पर मैं लिख देता हूं, अगर इसका मुझे सिंगल पार्टिकल है, इसके लिए अगर हमें potential energy लिखना पड़े, ये हमारा क्या आएगा? जीरो। क्यों? क्योंकि सिंगल पार्ट के लिए पोटेंशियल डिफाइन ही नहीं है। ये हमें चाहिए दो, मिनिमम दो चार्ज चाहिए जिनके बीच डिफरेंस लिया जा सके, energy के डिफरेंस है वो है, समझे? तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जो हमारा electric पोटेंशियल है, आराम से देखिएगा, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, हम सारी चीजों को डिस्कस करेंगे। Electric potential energy is not defined, electric potential energy is not defined for Is not define, इसको याद रख लेना, क्वेश्चन में JEE या NEET में पूछ सकता है, is not define for single charge. बोलो समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। कुछ नहीं है, अभी एकदम बेसिक जस्ट फंडामेंटल स्टार्ट कर रहे हैं, इसको समझिए, देखना डेरिवेशन आराम से हो जाएगा। अब ये होता क्या है, इसको थोड़ा हम एनालिसिस करते हैं। हम मान लेते हैं हमारे पास दो चार्ज है, एक चार्ज है Q1 और एक चार्ज है हमारा Q2। बोलो कुछ भी डाउट? इनके बीच कुछ दूरी है R, ठीक। अभी मैं क्या करता हूं, यहां से इन दोनों को क्लोज लाने की कोशिश करता हूं, पास पास आ जाओ पास। इन दोनों को मैं पकड़ के क्या करूंगा, एकदम पास पास लेके आऊंगा, यहां से यहां तक, ठीक। यहाँ पे आ गया Q1 और यहाँ पे आ गया हमारा Q2। अगर इसको मैं कॉन्फ़िगरेशन A बोलूं और इसको कॉन्फ़िगरेशन ऑफ B बोलूं, तो जो हमारा potential energy आएगा वो दो कॉन्फ़िगरेशन के डिफरेंस के ही आएगा। अब ये आता कैसे है उसको हम समझते हैं। तो यहाँ पे मैं डेफिनेशन लिखता हूँ, फिर आपको एक्सप्लेन करके एक एक चीज एक्सप्लेन करेंगे। तो देखो जो हमारा चेंज इन potential energy आएगा, एक एक टर्म को समझिए। चेंज इन potential energy, इसको हम किससे लिखेंगे, डेल्टा यू से लिखेंगे कि नहीं? चेंज इन potential energy, इसको हम लिख देते हैं, नाम देते हैं डेल्टा यू, चेंज को डेल्टा यू से लिखते हैं। क्या होगी अगर इसको मैं बोल दूं ये हमारा इनिशियल पोजीशन था, हमने इन दोनों को कुछ काम करके फाइनल पोजीशन पे लाया। देखो अगर फाइनल पोजीशन पे लाया हूं, कुछ ना कुछ काम तो किया गया होगा, क्योंकि एक दोनों को रिपेल कर रहे होंगे, हमने पकड़ के जबरदस्ती एक साथ ला दिया है, तो कुछ ना कुछ काम किया होगा। किसने काम किया होगा, हम थोड़े गए हैं। यहाँ पे कौन काम कर रहा है, हमारा जो फोर्स है वही कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ से हम लिखते हैं U final minus U initial. बोलो ये आपको समझ में आया कि नहीं? अगर ये इनिशियल पोजीशन है और ये फाइनल पोजीशन है, यहाँ से अगर हमें U final minus U initial जो होगा, यहाँ पे हमारा बताओ वर्क कौन कर रहा है, कंजर्वेटिव फोर्स को ही हम कंसीडर करेंगे। अब एक नया टर्म आप बोलोगे कंजर्वेटिव क्या, आप क्लास इलेवेंथ में डिस्कस किए थे ना, कंजर्वेटिव होता है कि जो आपका वर्क डन होता है वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता। अभी इसको भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूं। अब आप बताओ यहाँ पे हमारा कौन सा फोर्स है, यहाँ पे हमारा केवल इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ही है, वही तो काम कर रहा है ना, उसी के अगेंस्ट में काम किया जा रहा है कि नहीं। आप बताओ यहाँ पे तो उसको रिपेल कर, देखो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है, अगर दोनों पॉजिटिव चार्ज हैं, क्या इसको दोनों पास आना चाहेंगे? नहीं आना चाहेंगे, वो रिपेल करेंगे। तो इसीलिए हमने यहाँ पे माइनस साइन लगाया है कि हमें काम करना पड़ेगा वर्क डन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स।
है कि नहीं? अब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आपको याद होगा, इसी का जस्ट अपोजिट, अगर स्पीड ना चेंज हो उसके लिए हम क्या लगाते थे? इसके लिए हम एक एक्सटर्नल फोर्स लगा देते थे जो जस्ट इसके बराबर होता था। आपने पोटेंशियल में देखा था ना वो सेशन कि अगर हम अनंत से किसी पॉइंट पे ला रहे हैं उस पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता था, उसके अपोजिट में हम एक एक्सटर्नल फोर्स लगाते थे। क्यों? क्योंकि उसकी वेलोसिटी में कुछ भी चेंजेस ना आए, हमारा अजम्पशन था, क्योंकि अगर वेलोसिटी में चेंजेस आया तो हमारा फार्मूला ही गलत हो जाता था, जिसके कारण काइनेटिक energy में भी कुछ भी चेंजेस नहीं आते थे। तो अगर यहाँ कोई हमारा एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है तो यहाँ पे मैं work done by external agent लिख सकता हूँ कि नहीं? बोलो, समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। और ये हमारा कब है? जब हमारा स्पीड में कोई भी चेंज ना हो, स्पीड में ना चेंज हो, इसीलिए तो हम एक्सटर्नल फोर्स लगाते थे, नो चेंज इन स्पीड। क्यों करते थे? ताकि हमारी काइनेटिक energy क्या रहे, चेंज इन काइनेटिक energy हमारा जीरो रहे। अगर ये नहीं समझ में आया, अभी मैं आपको वर्क energy थ्योरम से भी प्रूफ करता हूं। पहले बताओ कंजर्वेटिव समझ में आया कि नहीं? कंजर्वेटिव फोर्स यहाँ पे समझ लो, यहाँ मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये हमारा मानो दो पॉइंट है, वन और टू, ठीक। आपको यहाँ से वर्क करना है। आप एक बार गए इस पाथ से, कौन से पाथ से? एक बार आप गए एकदम सीधा सीधा पाथ नंबर वन, यहां से गए पाथ नंबर टू, यहां से गए पाथ नंबर थ्री, और जितने भी आए हैं यहां से आप ऐसे ऐसे आए पाथ नंबर फोर। तो जो इन सब में काम किया जाएगा वो हमारा पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा। वर्क डन आप किसी भी केस में करो वो सेम आएगा, मतलब हमारा वर्क डन जो है वो पाथ इंडिपेंडेंट है। ऐसे फोर्स को हम क्या बोलते हैं? कंजर्वेटिव फोर्स बोलते हैं। बोलो समझ में आया कि नहीं? और ये जो एक्सटर्नल एजेंट वाला आया है ना, इसको रुको मैं आपको वर्क energy से भी दिखा देता हूं तो आपकी क्लियरिटी आ जाएगी। बोलो क्लास इलेवेंथ याद है कि भूल गए? अरे कुछ नहीं, वर्क energy थ्योरम क्या होता था? Work energy theorem, work done by all forces equal to क्या होता था? चेंज इन काइनेटिक energy. याद है कि भूल गए? यहाँ पे लिख देता हूं वर्क energy थ्योरम हमारा क्या था, क्योंकि अभी अगर इसमें आए work done by, work done by all forces, work done by all forces is equal to किसके बराबर होता था? Equal to change in kinetic energy. Change in kinetic energy को के ई से लिख दें। समझ में आया कि नहीं? अब यहाँ पे यार देखो इस कॉन्फ़िगरेशन में कौन कौन से फोर्स काम कर रहे हैं। अगर हमें मानो इस कॉन्फ़िगरेशन से इधर लेके आए तो इसकी स्पीड ना चेंज हो, एकदम धीरे धीरे प्रोसेस हुआ है, बहुत ही स्लोली हुआ है, तो उसके जस्ट अपोजिट हम एक एक्सटर्नल एजेंट लगाते थे कि नहीं? तो यहाँ पे एक हमारा कंजर्वेटिव फोर्स काम करेगा, एक हमारा कौन work done by एक्सटर्नल एजेंट जो हमने लगाया है ये किसके बराबर होगा? जो हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा उसके जस्ट अपोजिट होगा, equal to change in kinetic energy. अब बताओ, हमने यहाँ पे अजम्पशन ले लिया है कि हमारा जब यहाँ से यहाँ लेके आए, इतना स्लो लेके आए हैं कि इसके स्पीड में कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ है, तो हमारा चेंज इन काइनेटिक energy क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा जीरो। तो यहाँ से मैं अगर W conservative force, conservative force हमारा क्या है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, ए प्लस है, उधर जाएगा तो हमारा क्या होगा? माइनस डब्ल्यू, यही होगा ना एक्सटर्नल एजेंट। तो आप किसी को भी बोल सकते हो जो एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है। इसी को आप ऐसे चाहो, extra work done by external agent equal to minus work done by conservative force. बोलो ये समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट आपको क्लियर हो जाएगा। और ये सब हमने कब लिया है? जब हमारे अजम्पशंस क्या है, स्पीड में कोई भी चेंजेस ना आए, उसको एकदम स्लो स्लो मूव कराना है। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? ये था हमारा potential energy का। हम जहां भी potential energy बोलेंगे चेंज इन potential energy है, ठीक है, आप वही मानना। अब चलो अगला टॉपिक लेते हैं आज का कि हम किसी भी पॉइंट का potential energy निकालते कैसे हैं। यहाँ तो हमें क्लियर हो गया कि हम सिंगल चार्ज की potential energy नहीं निकाल सकते। मिनिमम हमें कितने चार्ज चाहिए? टू या टू से ज्यादा, मतलब एक चार्ज का सिस्टम चाहिए। तो हम potential energy कैसे निकालेंगे उसी के बारे में डिस्कस करते हैं। तो चलो समझते हैं। मान लेते हैं हमारा दो चार्ज है, एक चार्ज है Q1 और एक और चार्ज है, ये है हमारा Q2, ठीक। ये एक दूसरे से आर दूरी पर रखे हुए हैं। आपसे अगर कोई बोले इन दोनों चार्ज के कारण potential energy कैसे निकालोगे, वही आपको निकालना है। बोलो समझ में आया कि नहीं? I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है पहले आप फाउंडेशन देख लीजिए, आपको ये सारी चीज की क्लियरिटी आ जाएगी। और प्रीवियस लेक्चर जो हमने Electric field, पोटेंशियल वो सब डिस्कस किया था ना, पूरा कॉन्सेप्ट उसी पे बेस्ड रहने वाला है। तो चलो इसका हम निकालते हैं सॉल्यूशंस की कैसे हम potential energy निकालेंगे। हमारा टारगेट है इसको निकालना। तो हम क्या करेंगे आप बोलो। हमने कुछ दिमाग लगाया, अरे यार ये तो कैसे हम निकालें। एक काम करते हैं, अगर हम इस कॉम्बिनेशन को कहीं ऐसी जगह पे रख दें जहां पे इनका एक टर्म जीरो हो जाए, तो तुरंत हमारे दिमाग में क्या आया कि जो हमारा अनंत होता है वहां पे तो हमारा potential energy, पोटेंशियल सब क्या होते हैं, सारी चीजें हमारी जीरो होती हैं कि नहीं? बिल्कुल सही। तो हमने क्या किया, यहाँ पे कुछ ऐसा दिमाग लगाया है। ये रहा Q1, ये रहा हमारा Q2। एक मिनट में पेन।
ठीक है, इनके, इनको अभी मैंने क्या किया, यहाँ पे लाना था तो मैंने इसको सोचा कि यहाँ पे न लाके मैं क्या करूँ, इनको अनंत पे रख दूँ, है कि नहीं। इन दोनों चार्जेस को Q1 और Q2 को मैं कहाँ पे रख दूँ, अनंत पे। ये सब हमारे कहाँ पे हैं, अनंत पे। ये इनिशियल में यहाँ पे थे, यहाँ से उठा के मैं ऐसा मान लेता हूँ कि यहाँ पे लेके आया गया और इनके बीच आर दूरी का गैप बना के रखा हुआ है। बोलो कुछ भी डाउट आपको? यहाँ से एक एक चार्ज को ऐसे पकड़ो, लाओ यहाँ पे Q1 को कर दो, यहाँ पे Q2 को कर दो, कुछ ऐसे ही करेंगे कि नहीं? तो हमें समझ, हाँ यार हम तो अगर अनंत पे मान लें तो हमारा अगर जो चेंज इन potential energy है, अगर ये इनिशियल है, ये हमें फाइनल में चाहिए, तो एक टर्म तो हमारा क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है। तो यहाँ पे मैं जब U final minus U initial equal to work done by, कौन वर्क करेगा, external agent. Work done by हमेशा हम एक्सटर्नल एजेंट का लेंगे, और ये किसके बराबर होगा, minus work done by electrostatic force. <coughs> बोलो ये समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। देखो अच्छे से समझिए, you final initial में कहाँ पे रखे गए थे, अनंत पे, इक्वल टू अब किसको किसको हमने लेके आया है, एक बार हमने Q1 को लाने में कितना कार्य किया गया और Q2 को कितना लाने में कितना कार्य किया गया, अगर इन दोनों का मैं समेशन ले लूं तो मुझे मिल जाएगा कि नहीं, बिल्कुल सही, ये हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारा work done by external agent, external agent किसको लाने में, Q1 को लाने में, plus work done by external agent जो हम इस पे काम कर रहे हैं, कौन से चार्ज को लाने में, Q2, इसको लाने में कितना चार्ज, कितना कार्य किया गया। यहाँ पे U infinity हमारा जीरो हो जाएगा, जो U final आएगा, देखो एक टर्म हमने जीरो कर दिया, इसीलिए चीजों को अनंत पे मानते हैं ताकि जितने हैं वेरिएबल हम कम से कम रख सके। तो यार अब अगर किसी तरह हमें चार्ज Q को इस पॉइंट पे लाने पे कार्य मिल जाए और चार्ज Q2 को उस पॉइंट पे लाने पे कार्य मिल जाए तो हमारा काम हो जाएगा कि नहीं, एकदम आसानी से हो जाएगा। अब उसके लिए हम जुगाड़ करते हैं। बोलो ये समझ में आया कि नहीं आपको, कैसे अप्रोच करना है वो कॉन्सेप्ट आपको सिखा रहा हूं। जैसा कि आपको पता है यहाँ कॉन्सेप्चुअल लर्निंग होती है और पहले हम ट्रेडिशनल मेथड से करते हैं, इसके बाद पोटेंशियल का यूज करके करेंगे। तो पहले ट्रेडिशनल को समझते हैं। अब इसको चलो सॉल्व करना शुरू करते हैं। अभी हम क्या करते हैं, मान लेते हैं हमारे दोनों चार्ज कहाँ पे रखे हुए हैं, अनंत पर, ठीक। ये है हमारा Q1, ये है हमारा Q2, कहाँ पे हमने रखा है, अनंत पे। तो यहाँ से हमने क्या किया कि Q1 को ऐसे हल्का सा गया और ऐसे पुल किया कि भाई चल Q1 यहाँ से चलना शुरू किया, आते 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 यहाँ पे पहुँच गया जहाँ पे आना था, यहाँ पे आके बैठ गया Q1। तो आप मुझे बताओ Q1 को यहाँ पे लाने पे कुछ कार्य किया गया? कोई कार्य नहीं किया गया, क्योंकि हमारा जो एक्सटर्नल एजेंट इस पे कोई कार्य नहीं, इसको हमने ऐसे धीरे से उठा ला के रख दिया। ठीक, अब जैसे ही हम Q2 को लाने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे Q1 पहले से बैठा हुआ है, ये क्या करेगा, Q1 को आने देगा? बिल्कुल नहीं। एक मिनट, इसको मैं ग्रीन कर दिया, वो करना है तो आप बोलोगे सर चार्ज बदल गया क्या? ठीक है, Q1 को हमने यहाँ पे लाया। अब हम क्या करेंगे कि Q2 को लाने की कोशिश करेंगे। यहाँ से मैंने उठाया Q2 को, मान लेते हैं अभी यहाँ पे लेके पहुँचे हैं और इसको लेके आना है यहाँ पे फाइनल पोजीशन जो इनके बीच है गैप are, इस डिस्टेंस पे लाना है, है कि नहीं? अब आप बोलो जब हमने Q2 को लाना शुरू किया, यहाँ से यहाँ पे लाया, तो Q1 तो यहाँ ऑलरेडी बैठा है, इस पे एक फोर्स लगाएगा कि नहीं? आप बताओ इस पे कौन सा फोर्स लगेगा? एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाएगा Fe, जिसकी वैल्यू कितनी होगी? अगर ये चार्ज हमारा Q2 को लेके आ रहे हैं, हम एक इमेजिनरी पोजीशन मान ले रहे हैं, ये होगा K Q1 by Q2 divided by, अगर इनसे यहाँ के बीच की दूरी में किसी रैंडम पॉइंट पे मान लूँ कितना है x, तो यहाँ पे फोर्स कितना होगा एक्स स्क्वायर। ये आया हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इस फोर्स से Q1 इसको रिपेल करेगा, बोलेगा भाई मत आओ, जैसे हम Q2 को लाने की कोशिश करेंगे Q1 के कारण Q0 हुआ, पता नहीं इसको हमने जरा सा ऐसे पुल किया, जाते जाते यहाँ पे आ गया, कोई भी कार्य नहीं किया गया, इसको अभी मैं लिख देता हूँ। और जब Q2 को यहाँ पे लाए तो इसको रिपेल करेगा, तो इसी के अपोजिट में हम बोले इसीलिए तो हमने एक्सटर्नल फोर्स लगाए थे, इसीलिए तो हम तुम्हारा इंतजार कर रहे थे कि तुम अपोज करो और हम इसको डेवलप करें। जैसे ही एक्सटर्नल फोर्स आया, अब ये हमारा इस पे काम करेगा और इसकी वैल्यू कितनी होगी, इस फोर्स के एकदम एग्जैक्ट बराबर, मतलब अप्रॉक्स होगी, एग्जैक्ट नहीं बोल सकते, अप्रॉक्स एकदम माइनर सा कम होगा। ठीक है, जैसे उधर जाने की कोशिश करे बोलेगा ना ना उधर मत जाओ, हम आपको इधर लेके चलेंगे। बोलो यहाँ तक आपको समझ में आया कि नहीं? तो जो हमारा एफ एक्सटर्नल आएगा वो हमारा कितना आएगा, इसकी वैल्यू इसके अपोजिट होती है, तो ये हो जाएगा minus K Q one by Q two divided by X square. बोलो यहाँ तक अगर किसी को कुछ भी डाउट है। अब चलो यहाँ पे जो जो हुआ उसको एक बार लिख देते हैं। Q1 को लाने में कोई कार्य किया गया नहीं, क्यों आपको एक्सप्लेन किया है, क्योंकि Q1 को हमने सिंपली ला के यहाँ पे रख दिया, उसके अगल बगल कोई रिपेल कोई अपोज करने वाला है ही नहीं, तो किसके अगेंस्ट में वो काम होगा, तो जिसके लिए यहाँ पे नो वर्क is done. देखो एक एक टर्म को हम कैसे कैंसिल कर रहे हैं, no work is done bring.
Q1, Q1 को लाने में हमने कोई काम ही नहीं किया, तो जो हमारा work done by external agent Q1 था, इसको इस पॉइंट पे लाने पे ये हमारा क्या हो गया है, जीरो। अब अगर हम इसको जरा सा यहाँ से डिफ्लेक्ट करें dx, तो आप बताओ वर्क डन इक्वल टू क्या होता है, याद है ना आपको? वर्क डन, वर्क डन हमारा होता है फोर्स एफ वेक्टर इंटू, यही होता है ना डी एक्स वेक्टर। जो स्मॉल डिस्प्लेसमेंट करे तो एकदम छोटू सा वर्क आता है। तो अगर हमें पूरा वर्क चाहिए यहाँ से यहाँ तक आने में, अनंत से लेके हमें Q2 तक आना है, तो हम क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेशन कर देंगे, करेंगे कि नहीं? और ये हमारा फोर्स किसके अपोजिट में कर रहे हैं, एक्सटर्नल फोर्स। देखो एक एक टर्म हम कैसे आपको कंक्लूड कर रहे हैं। तो यहाँ पे वर्क डन भी हमारा क्या आएगा, एक्सटर्नल। जब इसका हम निकालेंगे work done by external agent equal to force की वैल्यू हमारी कितनी आएगी बोलो, फोर्स की वैल्यू है हमारी minus K Q one by Q two divided X square, और इनके बीच कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है डी एक्स। अब देखो ये एकदम छोटू वाला है, तो हमारा कहाँ से कहाँ पे आ रहा है, हमने अनंत से चला है, आर की वैल्यू अनंत पे कितनी होगी, at infinity, at infinity R equal to कितना होगा, सॉरी यहाँ पे एक्स है ना, तो एक्स इक्वल टू हमारा कितना होगा इन्फिनिटी। यहाँ पे इसको मिटा देते हैं, वो तो समझ में आ रहा है कि नहीं, कैसे कैसे, पेशेंस के साथ देखिए एकदम आसान है। एक्स इक्वल टू हमारा हो जाएगा infinity. At Q two, Q two पे जब हम पहुंचे तो एक्स इक्वल टू हमारा कितना है आर, तो यहाँ से हम लिमिट लगा देंगे, कहाँ से कहाँ तक, इन्फिनिटी से चले थे आर पे आना है, इसका इंटीग्रेशन करके हम वर्क डन निकालेंगे। जो हमारा वर्क डन आएगा वो हमारा क्या होगा, चेंज इन potential energy. देखो कितना इजी हमने इसको निकाल लिया। ये रहा पहला मेथड। अब यार ये तो जब हमें कुछ नहीं आता था तब के लिए था, अभी तो हमने इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सब कुछ तो स्टडी किया है, अब हम उसको यूज करेंगे। देखो आप इससे भी अगर क्वेश्चन आप मानो एग्जाम में भूल जा रहे हो, इस तरीके से करना ये भी गलत नहीं होगा, समझ गए कि नहीं। चलो अब सेकेंड मेथड देखते हैं, इसका यूज करेंगे पोटेंशियल का। फिर से वही कहानी बनाते हैं, हम मान लेते हैं दोनों चार्ज को कहाँ पे रख देते हैं, पहले अनंत पे, Q1 है Q2 है। आप बताओ अनंत पे पोटेंशियल कितना होता है, सारी चीजें अगर मैं पोटेंशियल बोल रहा हूँ, डिफरेंस potential energy बोलूं मतलब Electrostatic Potential Energy का डिफरेंस है। इन सबको हमने कहाँ पे रखा है, अनंत पे। तो यहाँ से मैंने सिंपली उठाया Q1 को लाया और यहाँ पे रख दिया, है कि नहीं। यहाँ पे Q1 को मैंने सिंपली ला के रख दिया। बोलो कोई काम किया गया, कोई काम नहीं किया गया है Q1 को यहाँ पे लाने पे। इसके बाद हमने जैसे ही Q2 को लाने की कोशिश की, Q2 को जब यहाँ से मैं यहाँ पे लेके आऊंगा फाइनल पोजीशन।
तो ए क्या करेगा, इसको अपोज करेगा, आने नहीं देना चाहेगा। एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स डेवलप होगी और उसको बचाने के लिए हमारा एक एक्सटर्नल फोर्स आएगा कि नहीं। तो ये हुआ हमारा कौन सा पोजीशन जो हमें चाहिए था, इनिशियल, और ए है, सॉरी ए हुआ हमारा, इसके बीच डिस्टेंस दिया है आर, ए हमारा फाइनल पोजीशन है और इन्फिनाइट पे जो है ए है हमारा इनिशियल पोजीशन। बोलो समझ में आया कि नहीं। और इन्फिनिटी पे हमारा पोटेंशियल कितना होता है, V infinity change in potential, ये होता है हमारा जीरो। अब चलो हम पोटेंशियल का यूज करके कुछ काम करते हैं। आप मुझे बताओ, अगर मुझे पोटेंशियल के टर्म में लिखना रहे इस पॉइंट का, तो हम क्या करेंगे? आप बोलो। यहाँ से मैं कहाँ पे आए हैं, वीपी। अगर इस पॉइंट को नाम मैं क्या दे दूँ, पी, जो Q2 पे आ रहे हैं, कौन सा कलर ले लें, चलो एक कलर ले लेते हैं। यहाँ पे इस पॉइंट को P नाम दे दें, हम अनंत से P तक आ रहे हैं। तो अगर हमें डिफरेंस लिखना है पोटेंशियल का VP, हमने पोटेंशियल तो ऑलरेडी पूरा देखा हुआ है एकदम डिटेल में। क्या होता था, work done by external agent, work done by external agent कहां से कहां पे ला रहे हैं, अनंत से चल के P पे ला रहे हैं, इन्फिनाइट से लेके P तक। और किस चार्ज को लेके आ रहे हैं, उसी से डिवाइड करना है। किसको लेके आ रहे हैं, Q2 को। बोलो समझ में आया कि नहीं? I hope आपको एक क्लियरिटी आ गई होगी। अब यहाँ पे देखो हमने जुगाड़ इसीलिए अनंत पे रखा है ताकि एक चीज चली जाए। यहाँ पे ये तो हमारी जीरो हो गई, जो हमारा वर्क डन आया, work done by external agent कहां से कहां तक, इन्फिनिटी से लेके पी तक लाने में ये हमारा कितना आएगा, आप मुझे बोलो। ये हमारा आएगा V P into Q two. बोलो यहां तक समझ में आया कि नहीं? अब यार मुझे बताओ, वर्क डन Q1 को लाने में कुछ किया गया है? यहाँ पे देखो मैंने बताया था Q1 को लाने में कोई काम नहीं किया गया है। काम किसको लाने में किया गया है, Q2 को लाने में किया जा रहा है ना। तो जो हमारा work done external agent Q2 को होगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, फिर से लिख दूं, यहाँ पे लिख देता हूं यार, W external agent किसको लाने में, Q1 को लाने में क्या हो रहा है, जीरो। लेकिन जब हम work done by external agent Q2 इसको यहाँ पे लेके आएंगे, कहां से, from infinity to P, P point पे जब लेके आएंगे, देखो फार्मूला हमने अब भी लिखा। अब आप मुझे बताओ, अगर आप भूल जाओ कि वहां Q2 भी है, यहाँ पे भूल जाओ कि Q2 भी है, केवल मैं मान लूं अगर मेरा Q1 यहाँ पे प्रेजेंट होता, एक मिनट पेन फंस रही है, अगर हमारा यहाँ पे Q1 present होता और जो पॉइंट P है R दूरी पर हमसे पोटेंशियल पूछता, तो V P equal to मैं क्या लिखता, K Q1 divided by इनके बीच का डिफरेंस की नहीं, वही लिखते ना। तो यहाँ पे मैं वही एज्यूम करके कर रहा हूं कि अगर हमारा if Q2 is not there, देखो ये सब हम जुगाड़ लगा रहे हैं, अगर Q2 हमारा वहां पे नहीं होता तो हमारा पोटेंशियल क्या होता? हमारा जो पोटेंशियल है पॉइंट P पे Q1 के कारण वो निकल के आएगा K Q1 by R. तो हमारा वर्क डन चाहिए किसके लिए? Work done by external agent किसको लेके आए हैं? Q2 को। इसके द्वारा जो कार्य किया जाएगा VP, VP की वैल्यू है K Q1 by R और पहले से हमारा कौन मौजूद है? Q2। तो जो हमारा चेंज इन potential energy निकल के आई है इस सिस्टम की US, वो हमारा कितना होगा? Work done by external agent, यहाँ Q2 ही काम कर रहा है, वो होगा हमारा K Q1 Q2 divided by R। कैसे किया समझ गए ना? देखो पोटेंशियल का यूज करके हमने कितना आसानी से कर दिया। दो चार्ज रहे, अगर उन पे पूछ रहा है, पहले दोनों को अनंत पे रखना, पहले को लाने में कोई कार्य नहीं किया जाता। और ये सारी अजम्पशंस कब हो रही हैं? जब हमारा काइनेटिक एकदम स्लो स्लो मूव करा रहे हैं, स्पीड में कोई चेंजेस नहीं हो रहा है, कोई एयर रेजिस्टेंस, कोई ड्रैग, ये सब कुछ भी नहीं है। बोलो समझ में आया कि नहीं? और हम अनंत पे क्यों मानते हैं? क्योंकि हमारा एक टर्म ऑटोमेटिक जीरो हो जा रहा है। बोलो समझ में आया कि नहीं? सिस्टम का हमें अगर potential energy पूछे और ये क्या है? चेंज इन potential energy है, तो आप कैसे निकालोगे? K Q one Q two divided by उनके बीच का डिफरेंस, और के की वैल्यू क्या है? One by four pi epsilon. यहाँ पे हमने सारी चीज एयर के लिए की है तो one by four pi epsilon naught. बोलो समझ में आया कि नहीं? और जो हमारी potential energy है ये हमारा क्या है आप बोलो, स्केलर है कि वेक्टर? जो हमारी potential energy है ये है हमारी स्केलर क्वांटिटी, ये हमारा स्केलर क्वांटिटी है। और दूसरी बात, जब आप Q1 Q2 को रखोगे, जब Q1 Q2 को रखोगे, पुट Q1, इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Q1 and Q2 with sign, sign के साथ रखना, क्योंकि ये फार्मूला हमने साइन पॉजिटिव लेके निकाला हुआ है, उसको रिपेल कर रहा था, एक्सटर्नल फोर्स लगाए तब ये निकल के आया है। बोलो समझ में आया कि नहीं? कुछ नहीं है, आप चाहो ट्रेडिशनल मेथड से जाना, फोर्स निकाल लेना, छोटू सा डिस्प्लेसमेंट करना, यहाँ पे उसका इंटीग्रेशन कर दोगे ये आएगा। अगर पोटेंशियल का यूज करोगे एक लाइन में ये आंसर आएगा। आपके ऊपर है आप कौन प्रीफर करोगे, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप पोटेंशियल का यूज करके निकालिए। चलिए अब इसमें कुछ क्वेश्चंस करते हैं ताकि अंडरस्टैंडिंग और अच्छे से क्लियर हो, एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले लेते हैं वर्मा साहब का एक फेवरेट क्वेश्चन। हम जब भी ऐसी कोई फार्मूले सीखते हैं कहाँ से शुरू करते हैं? ट्रायंगल से। तो आज भी वही ट्रायंगल लेते हैं। मान लेते हैं कोई हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसके वर्टिसेस पर हमारे तीन चार्ज रखे हुए हैं।
क्यू, क्यू और क्यू। अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है हमारा, ए डिस्टेंस ए डिस्टेंस सब हमारे बराबर हैं। तो हमें क्या बोल रहा है, find potential energy of system. देखो सिस्टम की बात हो रही है, find potential energy of system. System में मिनिमम कितने चाहिए, दो चाहिए, दो दो का हम कॉम्बिनेशन बनाएंगे। बोलो समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलो अब इसका सॉल्व करते हैं। अगर इसको मैं पॉइंट दे दूं वन, इसको दे दूं टू, इसको दे दूं थ्री, बोलो कितने सिस्टम बनेंगे? आप इसको देख के कैसे आइडेंटिफाई करोगे? तो देखो यार मिनिमम हमें समझ में आया कि भाई अगर सिंगल चार्ज रहेगा इसके कारण तो हमारी potential energy जीरो हो जाएगी। तो एक काम करते हैं, हम दो दो के पेयर में बनाते हैं। मिनिमम कितना चाहिए, दो, दो से ज्यादा कुछ भी हो सकते हैं। और ये स्केलर क्वांटिटी है, सिंपली हम क्या करेंगे, साइन के साथ उसको ऐड कर देंगे कि नहीं, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे मेरा देखो एक सिस्टम ये बनेगा वन और टू को लेके, एक सिस्टम बनेगा क्यू टू एंड थ्री को लेके, एक सिस्टम बनेगा थ्री और वन को लेके। <coughs> बोलो समझ में आया कि नहीं? हमें अगर सिस्टम का लिखना है तो हमें दो दो के पेयर में लिखने पड़ेंगे। एक होगा हमारा you one two plus, देखो पहला क्वेश्चन है, अच्छे से देखते हैं, अभी आपको समझ में आ जाएगा सिस्टम कैसे लेते हैं, उसका भी मैं अभी आपको फार्मूला देता हूँ। थ्री वन, अब देखो यार यहाँ पे हम दो पॉइंट के बीच डिफरेंस, अगर दो चार्ज है उनके बीच हमें पोटेंशियल लिखना है तो हमारा क्या होगा, U S equal to K, sign के साथ हो चार्ज वन और टू पे, वन पे कौन चार्ज है क्यू, टू पे कौन चार्ज है क्यू, इनके बीच डिस्टेंस कितना है ए, हो गया potential energy. कहीं भी पूछे, अब बार बार हम थोड़ी अनंत पे जाएंगे यार, ये सब हमने इसीलिए डिराइव किया था उसका यूज करने के लिए। अब टू से थ्री के बीच देखो एक सिस्टम मैंने टू थ्री को मिला के बनाया है, ये आएगा के, चार्ज है टू पे क्यू, थ्री पे भी है क्यू, अगर माइनस होता तो माइनस के साथ साइन रख देते, कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। इसी तरह थ्री वन का K Q Q divided by A, तो यहाँ से जो हमारा सिस्टम निकल के आया है सब हमारे क्या होंगे, सारी चीजें हमारी ऐड हो जाएंगी। तो ये निकल के आएगा थ्री के और क्यू इंटू क्यू क्या हो जाएगा, three K Q square divided by A. अगर हमसे इसका potential energy पूछता है, देखो कितने आसानी से हमने निकाल लिया है। और इसको हमने क्या यूज किया है, जस्ट वही फार्मूला। अगर हमारे दो चार्ज हैं क्यू वन क्यू टू एक दूसरे से आर दूरी पर रखे हुए हैं, तो इस सिस्टम की potential energy क्या है, K Q one into Q two divided by R. इस चीज को आप याद रखना, मिनिमम दो दो सिस्टम बनाना आप आसानी से निकाल लोगे। अब हम कैसे आइडेंटिफाई करें हमारे कितने सिस्टम बनेंगे, उसके लिए आपको क्या करना है कि अगर देखो ये मैं बहुत ही अच्छा बता रहा हूं, if N charges are distributed, ये सारे किस कौन से चार्ज हैं, पॉइंट चार्ज की बातें हो रही हैं। If N charge are there, अगर वहां पे एन चार्ज हैं तो आपके कितने सिस्टम बनेंगे उसको आप कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे। How to identify systems, how to identify नंबर ऑफ सिस्टम, मतलब कितने सिस्टम हमारे बनेंगे चार्जेस के। तो यार देखो सिस्टम बनाने के लिए हमें मिनिमम कितना चाहिए था आप बताओ। अगर मैं ऐसे Q1, Q2, Q3 ऐसे अनंत नंबर के पूरे चार्ज हम यहाँ पे रख दिए हैं Qn, ठीक है। अगर यहाँ से हमको बोले कि कितने नंबर ऑफ सिस्टम बनेंगे, आप कैसे निकालो, जैसे एक वन टू एक बनेगा, टू थ्री एक बनेगा, थ्री वन एक बनेगा, इससे सबका हम सिस्टम बना के ऐड कर देंगे, हमारा क्या निकल आएगा, जो इस सिस्टम की potential energy है वो। तो मिनिमम हमें कितने चार्ज चाहिए होते हैं, मिनिमम हमें कितने चाहिए, minimum two charges required for systems, है कि नहीं, मिनिमम टू चार्जेस। अगर हमारे पास एन थिंग है, minimum two charges are required, है कि नहीं। आप मुझे बताओ, मैथ में आपने पढ़ा होगा परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, यहाँ क्या यूज होगा, कॉम्बिनेशन। अगर हमें चुनना है एन में से एन नंबर ऑफ चार्ज है, हमें कितने चुनने हैं, टू, तो हमारा क्या होगा एन सी टू, इसको क्या बोलते हैं, कॉम्बिनेशन। देखो एनसीआर का आपका फार्मूला होता था ना कि अगर हमारे एन नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट हैं उसमें से हमें आर थिंग्स चुननी है तो हम कैसे चुनेंगे, इसका होता था एन फैक्टोरियल, याद है कि भूल गए, divided by R factorial into N minus R factorial, यही होता था कि नहीं, बिल्कुल यही होता था। इसी को बोलते हैं कॉम्बिनेशन। जैसे आपको मानो पांच वस्तु है या दस, मानो दस आदमी है, आपको दो दो के पेयर बनाने हैं, तो टोटल कितने पेयर बनेंगे उसके कैलकुलेशन के लिए ये फार्मूला यूज होता है। समझ में आया कि नहीं। ऐसे यहाँ एन चार्ज है, हमारे कितने पेयर बनेंगे, तो हम यहाँ पे कैसे निकालेंगे एन सी टू करके। तो इसको जब हम एक्सपेंड करेंगे, ऊपर का क्या आएगा, ऊपर का फैक्टोरियल। फैक्टोरियल का मतलब होता है कि यहाँ से मल्टीप्लाई होते होते वन तक जाएगा, नीचे आएगा टू फैक्टोरियल, मतलब टू इंटू वन हो जाएगा, इंटू एन माइनस टू का फैक्टोरियल। बोलो समझ में आया कि नहीं। फैक्टोरियल जैसे आप बोलो फाइव फैक्टोरियल कोई लिख दे एग्जाम्पल, इसका मतलब क्या है, देखो जो बायो वाले हैं ना वो पता नहीं उनको आता होगा नहीं, मैं यहाँ फिर से उनको समझा दे रहा हूँ। जैसे मानो आपको फाइव फैक्टोरियल है, आपको five into four into three into two into कहाँ तक चले आना है, वन तक। इसकी वैल्यू कितनी होगी, फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, थ्री जा सिक्सटी, टू जा वन ट्वेंटी, टोटल वन ट्वेंटी होगा फाइव फैक्टोरियल। ऐसे ही अगर थ्री फैक्टोरियल हो तो ये क्या होगा, three into two into one, जितने भी नंबर बोले कहाँ तक आपको आना है, वन तक आना है। जैसे यहाँ n factorial, n minus one, n minus two, n minus three, dot dot, आपको कहाँ तक आना है, वन तक आना है, उसके फैक्टोरियल को एक्सपेंड करते हुए। बोलो समझ में आया कि नहीं। एक एक हम क्या करेंगे, माइनस करते जाएंगे।
फार्मूले के टर्म में भी इसको <laughs> लिख दूं कि समझ गए? अरे यार एन फैक्टोरियल इक्वल टू अपना होता है n into n minus one into n minus two. ये हमारा कहाँ तक जाएगा, डॉट मल्टीप्लाई होते होते आएगा वन तक। इसी फॉर्म में हम इसको रख रहे हैं। बोलो समझ में आया कि नहीं? सिस्टम हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, नंबर ऑफ चार्जेस देख के आप बता दोगे कि नहीं? I hope आप बिल्कुल आसानी से बता दोगे। चलो एक क्वेश्चन करते हैं तो समझ में आएगा। क्या ले लें, स्क्वायर, स्क्वायर ले लें, चलो स्क्वायर ही ले लेते हैं। ये मान लेते हैं हमारा एक स्क्वायर है, इस पे हमने फोर्स भी निकाला था, Electric field भी निकाला था, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल भी निकाला, चलो electric energy भी निकाल देते हैं। इसको क्यों स्किप करेंगे? अगर यहाँ पे मैंने चार्ज रखा है Q1, यहाँ पे चार्ज रख देता हूँ Q2, यहाँ पे चार्ज रख देता हूँ Q3, यहाँ पे चार्ज रख देता हूँ Q4, और ये हमारा स्क्वायर है तो इसकी साइडें चारों क्या होंगी, हमारी बराबर होंगी। पहले तो आप मुझे ये बताओ कि कितने नंबर ऑफ सिस्टम बनेंगे। अगर हम यूएस लिखेंगे तो किसको किसको सिस्टम बनाएंगे, आपको पता तो होना चाहिए। चलो वीडियो को पॉज करिए और ट्राई कीजिए। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। यहाँ पे क्या पूछ रहा है उसको मैं लिख दूं, आपसे पूछ रहा है potential energy बतानी है सिस्टम की। तो जब आपसे सिस्टम का पूछा, पहले तो आपको सिस्टम बनाना पड़ेगा। देखो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ना, ये सब जाने से पहले आप पहले समझ लेना कि कितने सिस्टम बनेंगे, उतने बन रहे हैं कि नहीं वो चेक कर लेना, नहीं तो क्वेश्चन आपका क्या होगा, गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे टोटल चार्ज हमारा कितना है, फोर, और हमें सिस्टम बनाने के लिए मिनिमम कितने चार्ज चाहिए, टू। तो यहाँ पे जब हम इसको देखेंगे फोर फैक्टोरियल यही था ना, divided by two factorial into n minus two, n की जगह क्या है, फोर, वही पे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ फोर माइनस टू फैक्टोरियल। जब इसको हम सॉल्व करेंगे फोर इंटू थ्री फैक्टोरियल का मतलब मल्टीप्लाई करते करते वन तक जाना है। इसको ओपन करेंगे टू इंटू वन, अब फोर में से टू गए कितना आएगा, टू फैक्टोरियल, फिर से टू इंटू टू, तो यहाँ से देखो यार टू टू जा फोर और फोर से फोर कैंसिल हो गया। तो जो टोटल नंबर ऑफ सिस्टम आए हैं वो कितने बने हैं, सिक्स। तो यहाँ पे हमें छह सिस्टम बनाने पड़ेंगे। अब कौन कौन होंगे उसको लिखते हैं। एक तो देखो हमारा वन और टू को मिला के मैं एक सिस्टम बना दूं, U one two plus two और थ्री को ले लूं, U two three plus three four को ले लूं, कोई बात नहीं सर, यहाँ तो एकदम आराम था, समझ आ गया। You four one को ले लूं, बिल्कुल सही। चार तो आपने आसानी से बना दिया। देखो मैं इसको इसीलिए समझाया, बहुत लोग क्या करेंगे ना, फर्स्ट टाइम देखेंगे सीधा ये करके <laughs> गलती कर देंगे। ये जो मैं सिखा रहा हूँ इसको समझिए, बुक वुक में मत जाइए, उसमें बहुत कॉम्प्लिकेटेड दिखता है, आप कंफ्यूज हो जाएंगे।
मैंने तीन चार बुकों से समराइज करके आपको डायरेक्ट निचोड़ उसका बता रहा हूँ। तो यहाँ पे छह बनेंगे, हमने तो चार लिख दिया सर दो दो पेयर के। अब छठा कौन आएगा? तो यहाँ पे देखो जो इसके डायगोनल पे है एक सिस्टम तो ये भी बनाएगा Q1 Q3 के साथ, और एक सिस्टम ये बनाएगा Q2 Q4 के साथ बनाएगा कि नहीं। तो यहाँ पे हमारा जो डायगोनल के अलोंग है ये सिस्टम वहां से <clears throat> बनेगा। एक बनेगा U13 और एक बनेगा हमारा U24। बोलो छह हुए, एक दो तीन चार पांच छह, हमारा यहाँ भी सिक्स ही आया था। अब सबकी वैल्यू लिख देना है, क्या है इनके बीच की डिस्टेंस और चार्ज यहाँ पे लिखना है। देखो एग्जाम में ना आपको क्या देगा पता है, एग्जाम में आपको वैल्यू दिया रहेगा, जैसे पांच कूलाम, दस कूलाम, पंद्रह, बीस, जो भी दिया रहे, इनके बीच का कुछ भी डिस्टेंस दिया हो। जस्ट मैं आपको एक जनरल टर्म सिखा रहा हूं। तो जब हम पहले का लिखेंगे के फर्स्ट पे चार्ज क्या है Q1, second पे है Q2, इनके बीच का डिस्टेंस ए, कुछ भी दिया रहेगा फाइव मीटर फोर मीटर कर लोगे कि नहीं। टू एंड थ्री पे K Q two into Q three divided by बीच का डिस्टेंस है ए प्लस, इसी तरह थ्री फोर का K Q three into Q four divided by A, इसी तरह फोर और वन का Q four one plus sorry Q one, एक मिनट यहाँ पेन फंस रही है, K Q four into Q one divided by A. इसका तो हमने लिख लिया। अब हमें डायगोनल के अलोंग लिखना है। बोलो डायगोनल लेंथ कितना होगा, अगर ए, ए है, ए, ए है तो ए हमारा राइट एंगल ट्रायंगल पाइथागोरस में A square plus A square, अगर इस डिस्टेंस को मैं आर मानूं, R equal to A root two आएगा कि नहीं पाइथागोरस से, बिल्कुल वही आएगा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिखता हूँ you one and three के बीच में, तो K Q one into Q three divided by distance कितना हुआ आर, आर की वैल्यू यहाँ हमारा ए रूट टू हो जाएगी, होगी कि नहीं, ए रूट टू। इसी तरह हम फोर और टू का लिखेंगे K Q two into Q four divided by, ये पेन साथ नहीं दिखे, ब्लैक ले लेते हैं, ए रूट टू। बोलो समझ में आया कि नहीं? I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। बोलो सिस्टम में अगर आपसे energy पूछे, पेंटागन, हेक्सागन या कुछ भी डिस्टेंस पे पूछे, आप कर लोगे कि नहीं? I hope आप आसानी से कर लोगे। कुछ नहीं है, आपको potential energy रखना है दोनों चार्ज के Q one Q two divided by उनके बीच की डिस्टेंस, और क्यू वन क्यू टू को put Q one and Q two, बहुत नोट मैं फिर से बोल रहा हूँ, Q one and Q two with sign, magnitudes के साथ मत रखना, क्योंकि वो अपना किसके साथ डिराइव हुआ है, साइन को लेके डिराइव हुआ है। बोलो समझ में आया कि नहीं? अगर कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट आपको क्लियर हो जाएगा। <clears throat> इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, आप कर लोगे कि नहीं, एकदम इजी जी, ये सब आपके बोर्ड में आते हैं और NEET या JEE में कभी कभार पूछ लिए जाते हैं। अब जो कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से उस टाइप के क्वेश्चन को देखते हैं कि हम potential energy सिस्टम की कैसे निकालेंगे। तो चलो एक मैं यहाँ पे क्वेश्चन ले रहा हूँ और इसको आप ट्राई कीजिए। फिर से वही लेते हैं, बोलो आप कर दोगे कि नहीं, हमें दोनों पॉइंट का potential energy का डिफरेंस चाहिए। ये हम इक्विलेटरल ट्रायंगल ले लेते हैं। ओरिजिनल में यहाँ पे इसके तीनों वर्टिसेस पे चार्ज था क्यू, इधर भी था क्यू, और इनके बीच का डिस्टेंस क्या है, two A three A four A, जो आप बोलो। चलो थ्री ए ले लेते हैं, उधर हमने टू ए सब लेके किया था। इक्विलेटरल है तो ये सारे डिस्टेंस हमारे होंगे three A three A three A. ये हमने क्या किया, ये हमारा इनिशियल पोजीशन था, यहाँ से मैंने इनके बीच की दूरी कम कर दी है, फाइनल पोजीशन में चेंजेस कर दिया, कितना कर दिया, कुछ भी कर सकता हूँ, जो आपकी मर्जी। कैलकुलेशन इजी हो, एग्जाम में कुछ भी पूछे, मैं एक जनरल टर्म ले रहा हूँ। इसके वर्टिसेस पे चार्ज अभी भी सेम है, मैं जस्ट इनके बीच की दूरी अभी ए, ए और ए कर दिया। आपसे पूछ रहा है वर्क डन बाय एक्स, देखो अगर आपने इनके बीच दूरी घटाई है, क्या ये दोनों एक पास आना चाहेंगे? नहीं आना चाहेंगे, अपोज करेंगे, जिसके लिए आपको काम करना होगा और वो काम आपका एक्सटर्नल एजेंट करेगा। तो वही आपसे पूछ रहा, वीडियो को पॉज करिए और शुरू हो जाइए। देखो यार क्वेश्चन हो या ना हो, आप जब तक ट्राई नहीं करोगे ना, आपको नहीं समझ में आएगा कि आपसे क्वेश्चन बन रहे हैं, नहीं गलती होगी कोई बात नहीं, मैं तो आपको, आपको सॉल्व करा ही रहा हूं। यहां से देखिए, नहीं तो एग्जाम में गलती होगी। External force to change, to change, इसको मैं क्या नाम दे दूं, कॉन्फ़िगरेशन ए दे दूं, इसको नाम दे देता हूं कॉन्फ़िगरेशन ए, इसको नाम दे देता हूं B. To change configuration A to B. Work done बोले आप, पोटेंशियल बोले, चेंज इन potential energy सब क्या है, सेम ही है। Configuration A to B, A से बी में चेंज करने पे कितना काम किया गया वही आपसे पूछ रहा है। शुरू करिए। I hope आपने सॉल्व कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हो गया तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ तो मैं कर रहा हूं। और देखिए कि कहां पे आपसे मिस्टेक हुई। देखो यार ये कितना इजी क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है। जैसे ही ये चीजें आए, अगर ये बदला है, कौन सी energy लगेगी यहाँ पे, potential energy का हमारा कॉन्सेप्ट आएगा। potential energy हमारा क्या होता है, final minus initial, U B minus U A equal to A plus आएगा। अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक लिखेंगे तो माइनस आएगा। हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट में हमारा एक्सटर्नल फोर्स एक्ट कर रहा है, इस बात को याद रखना। यहाँ पे जो हमारा work done by external force यही होगा कि नहीं, और यहाँ पे हमारा work done by external force यही तो हमसे पूछ रहा है। तो देखो यार अगर किसी तरह हम बी पे पोटेंशियल लेके और ए के पोटेंशियल को माइनस कर दें तो हमारा काम हो जाएगा कि नहीं, बिल्कुल आसानी से। इसीलिए यहाँ पे देखो मैंने सिंगल लेके आपको दिखाया था यहाँ पे, इस टाइप के। अब दोनों का इसी टाइप की ज्योमेट्री है, आपको क्या लेना है, डिफरेंस, कुछ नहीं करना है। हमें work done by external agent पूछा है, क्या करेंगे, U B minus U A, B point पे इन तीनों का सिस्टम का क्या करना है, हमें पोटेंशियल लिखनी है। अगर हम इसको वन दे दें, इसको टू दे दें, इसको थ्री दे दें, यहाँ भी इसको वन टू और थ्री दे दें, ये हम किसके लिए कर रहे हैं, बी के लिए। तो हमारा बनेगा U one two plus U two three plus, देखो फिर से लिख दे रहा हूं ताकि आपको डाउट ना हो, ये हमने किसके लिए किया है, बी के लिए, माइनस ए के लिए भी इसी तरह होगा U one two plus U two three plus U three one. बोलो समझ में आया कि नहीं? कॉन्सेप्ट सीखिए, इसके बाद आप आसानी से कर दोगे यार, कुछ भी इसमें नहीं है। चलो अब इसकी वैल्यू पुट करते हैं फटाफट। तो work done by external B के लिए देखो वन टू का सिस्टम क्या होगा, यहाँ पे देखो अगर वन और टू को मैं लूं, के क्यू क्यू बाई इनके बीच का डिस्टेंस कितना होगा, ए। ये सब आपके बुक की किताब है, वर्मा साहब की आप बुक देखोगे ना, वहां पे यही सब क्वेश्चन पूछे गए हैं, K Q Q divided by A, two and three का, थ्री एंड वन का भी हमारा सेम चार्ज है, इसलिए डायरेक्ट लिख रहा हूं। अगर निगेटिव होता तो हमारा बदल जाती है यहाँ डायरेक्शंस। माइनस यू ए, ए के बीच देखो सबके बीच इक्विलेटरल ट्रायंगल है, डिस्टेंस कितना है थ्री ए। potential energy का क्या फार्मूला होता है, U equal to K Q one into Q two divided by R, यही होता था कि नहीं। अगर दो चार्ज हमारे दो चार्ज एक दूसरे से अगर आर दूरी पर रखे होते थे, इसी का मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूं, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा के क्यू क्यू डिवाइडेड बाई इनके बीच का डिस्टेंस है थ्री ए। तब बताओ समझ में आया कि नहीं? कुछ भी डिस्टेंस देगा कर लोगे अगर ज्योमेट्री चेंज करके। कभी-कभी ना इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं, कुछ मत करना, चेंज इन potential energy निकाल लेना, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा फाइनल और इनिशियल का। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलो अब इसको सॉल्व कर देते हैं। वर्क डन बाय एक्सटर्नल, देखो डिनोमिनेटर सेम है तो ये आ जाएगा three K Q square by A, यही आएगा ना, माइनस यहाँ पे देखो three K Q square divided by three A, three से थ्री क्या हो जाएगा हमारा, बोलो थ्री से थ्री हमारा क्या होगा, ये तो हमारा कैंसिल हो जाएगा कि नहीं, बोलो आप। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है तो वीडियो को पॉज करके एक बार फिर से देखना, कुछ नहीं किया है, जस्ट इसका यहाँ पे वैल्यू रखा है। अब हमारा क्या बचा, तीन में से एक गए तो हमारा जो work done by external force आया है three K Q square minus K Q square करोगे तो ए निकल के आएगा two K Q square divided by A. इतना वर्क डन हमारा करना पड़ेगा एक्सटर्नल फोर्स को। अगर यही इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स पूछता तो हम इसका माइनस कर देते, कर देते कि नहीं? <laughs> क्यों? और यहाँ पे देखो माइनस इसलिए आता है इलेक्ट्रिक फोर्स की सब पॉजिटिव है, एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, रिपेल। बोलो इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, कर लोगे कि नहीं एग्जाम में? I hope आपसे आसानी से हो जाएंगे। चलिए कुछ क्वेश्चन जो आपके एनसीईआरटी बुक की है उसको ले लेते हैं एक दो। बोलो potential energy में कुछ भी डाउट, इसलिए मैंने पहले आपको कॉन्सेप्ट डिटेल में सिखाया। देखो ये कॉन्सेप्ट बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है, इसलिए मैंने आराम आराम से आपको एक्सप्लेन किया, फिर आपको क्वेश्चन सॉल्व करना सिखाया। देखो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं करना, चेंज इन potential energy लेना इक्वल टू वर्क डन आपका होता है, यही दो चीजें ही पूछेगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, वीडियो को पॉज करिए और एक बार खुद से ट्राई कीजिए। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हो गया तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ मैं कर रहा हूं और देखिए कि कहां पे आपसे गलती हो रही है, क्योंकि यार फार्मूला तो एक ही है, बस उसी को वर्ड के फॉर्मेट में अप्लाई करना हो रहा है। क्या बोल रहा है, three charges minus Q plus Q and minus Q are placed at equal distance on a straight line. The potential energy of the system of three charges is zero. जो पूरे सिस्टम की potential energy है वो क्या है, जीरो। आपको बोल रहा है find ratio between Q and Q. अगर तीन चार्ज हैं कितने सिस्टम बनेंगे, थ्री सी टू, उसको डिवाइड करोगे थ्री आएगा। यहाँ आपको दिखा देते हैं क्वेश्चन का क्या रहा है ना, पहले उसको विजुलाइज करते हैं। एक है हमारा स्ट्रेट लाइन, ठीक, कोई दिक्कत कोई नहीं। हमने यहाँ पे रख दिया माइनस क्यू, यहाँ पे रख दिया जितने दूरी पर प्लस क्यू रखा हुआ है और उतने ही दूरी पर माइनस क्यू, इनके बीच जो डिस्टेंस है वो हमारा क्या है, सेम है। देखो इक्वल डिस्टेंस मान लेते हैं, ये दोनों हमारे आर दूरी पर रखे हुए हैं। आप बोलो इनके बीच कितने सिस्टम बनेंगे, जो हमारी potential energy सिस्टम की है वो क्या है, जीरो। ये हमको यहाँ पे दिया हुआ है। हमसे क्या पूछ रहा है, क्यू बाई क्यू का क्या रेशियो आएगा। बोलो क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? अगर अभी भी आप नहीं सॉल्व कर पाए ना यार, आप अच्छे से देखो, देखिए क्वेश्चन ऑटोमेटिक सॉल्व होंगे। तो यहाँ हमारे कितने चार्ज में फिर से बेसिक्स इसको बता रहा हूँ। चार्ज है वन, इसको नाम दे देते हैं टू और इसको नाम दे देते हैं थ्री। टोटल है थ्री सी, कितने चार्ज चाहिए मिनिमम सिस्टम बनाने के लिए, टू। तो क्या आ जाएगा, three factorial divided by two factorial into three minus factorial, मतलब मल्टीप्लाई होते होते वन तक जाना है। जब इसको हम एक्सपेंड करेंगे three into two into one divided by two factorial की वैल्यू टू इंटू वन और थ्री में से टू जाएगा, ऑलरेडी वन आएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, बचेगा हमारा कितना, तीन सिस्टम। ये तो देखो छोटा है, आपको यहाँ देख के समझ में आ रहा, मानो छह सात देगा एग्जाम में तो देखो यार उतना लंबा देगा नहीं, लेकिन क्या भरोसा कभी दे ही दे।
एग्जाम इतना लंबा नहीं देगा, नंबर ऑफ सिस्टम पूछता है, इसके लिए मैंने ये सिखाया है। तो चलो यहाँ पे लिखते हैं यू एस कौन कौन सा बनेगा, you one two एक बनेगा, देखो वन और टू मिला के एक पेयर बनाएगा, you to three मिला के एक पेयर बनाएगा और you three one मिला के एक पेयर बनाएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं? अब कुछ नहीं करना है, इनके बीच के पोटेंशियल लिख के सिंपली इक्वल टू जीरो कर देते, आंसर आ जाता। बोलो कुछ भी था इसमें, कुछ नहीं था। और यही क्वेश्चन इन सब की वैल्यू दे के JEE और NEET में कई बार क्वेश्चन आए हुए हैं। तो चलो हम you one two लिखते हैं। तो हमें क्या लिखना है, के वन पे कितना चार्ज है, माइनस क्यू, देखो साइन के साथ लिखना है, और यहाँ पे कितना है, प्लस क्यू। इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, वन और टू के बीच distance R plus U two three, two और थ्री को लिखना है के, यहाँ पे हमारा कौन सा चार्ज है, प्लस क्यू, और क्यू थ्री पे कौन सा चार्ज है, माइनस क्यू। टू और थ्री के बीच डिस्टेंस कितना है, आर प्लस, अब थ्री और वन पे लिखना है के माइनस क्यू, थ्री पे माइनस क्यू है ना, वन पे भी माइनस क्यू है। क्यू वन क्यू टू को मैंने बोला था साइन के साथ ही रखना है। अब वन थ्री से वन के बीच कितना डिस्टेंस है, आर प्लस आर, ये मिल के हमारा आ जाएगा टू आर, और ये हमारा जो इसकी potential energy है ये हमारे किसके बराबर आएगी, जीरो के। तो यार देखो अगर मैं के बाई के क्यू बाई are सब में कॉमन ले लूं, बोलो इसको ले लूं कभी <laughs> क्यू को रहने दूं, आप जो बोलो। चलो इसको और सिंप्लीफाई करते हैं कि क्या आता है। जीरो बराबर इधर क्या आ जाएगा, minus K Q Q divided by R. मैं पूरा दिखाता हूँ, नहीं तो यही क्वेश्चन सॉल्व हो जाता। यहाँ देखो प्लस माइनस मिलके क्या हो जाएगा, minus K Q Q divided by R होगा कि नहीं, बिल्कुल यही होगा। अब देखो माइनस क्यू माइनस क्यू इधर क्या हो जाएगा, plus K Q square divided by two R होगा कि नहीं। अगर यहाँ से मैं आर कॉमन लूंगा तो ये आर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, K by R, K by R लूंगा तो मैं ये सारे टर्म यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा क्या यहाँ माइनस क्यू क्यू। मैं क्यू को भी लेके कॉमन कैंसिल कर सकता था क्योंकि सब में था, लेकिन बोला चलो एक <laughs> राउंड और दे देते हैं, minus Q Q plus Q by K by R को कॉमन लेके कैंसिल कर दिए हैं, ठीक है, Q square by two plus Q square by two equal to zero आएगा। यहाँ से क्यू लेके फिर से गायब करते हैं तो ये क्या बने, minus two K Q equal to minus Q square by two, है कि नहीं। यहाँ माइनस से माइनस से प्लस हो जाएगा, एक क्यू से एक क्यू कैंसिल होगा, तो क्यू इक्वल टू जो हमारा निकल के आएगा टू इंटू टू ए निकल के आएगा फोर क्यू। ये हमारा रिलेशंस आ गया। हमसे पूछ क्या रहा था, क्यू बाई क्यू, तो यहाँ पे अगर ये फोर का मल्टीप्लाई है इधर आएगा तो क्या हो जाएगा वन बाई फोर। यही हमसे पूछा था। बोलो अगर आपको potential energy पता होगा, आप इतना लंबा नहीं करना है, सीधा यहीं पे वैल्यू रखोगे, सीधा आप ए स्टेप पे आओगे और इसको पलक झपकते <laughs> आप सीधा सॉल्व करोगे। एग्जाम में आएगा बोलो चार नंबर कर दोगे कि नहीं।
I hope आप आसानी से कर लोगे। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। देखो यार, इस पे अब क्वेश्चन प्रैक्टिस है, बस एक छोटा सा ही कॉन्सेप्ट था, मैंने उसकी फील लाने के लिए मैंने जो 30 मिनट स्टार्टिंग में आपको कॉन्सेप्ट सिखाए थे, बस इसलिए कि आपको क्वेश्चन की फील आ जाए। चलिए अगला क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए और अच्छे से देखिए। यहाँ पे एक मिनट, ए टाइपो एरर है, ये टेन के पावर सिक्स है। चलो वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हुआ तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ तो मैं कर रहा हूं और देखिए कि आपसे कहाँ पे गलती हो रही है। देखो यार, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपका वर्क पावर energy और उसका मिक्सअप है। क्या बोल रहा है, two electrons each moving with a velocity of ten के power six metre per second are release towards each other, एक दूसरे की तरफ रिलीज किए गए हैं। What will be the closest distance of approach between them. देखो अगर सेम चार्ज है, अगर मैं यहां से दोनों को छोड़ूं यहाँ पे, ये कुछ टाइम तक तो आएंगे, लेकिन सेम चार्ज है वो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। तो बोल रहा है कि अगर एक जगह, अगर हम काइनेटिक energy दे के छोड़ेंगे तो कुछ टाइम तक तो ये आएगा, लेकिन जैसे ही potential energy उस पे लगना शुरू होगी जिसके कारण वो रिपेल आएगा तो उसको रोकने लगेगा। तो वही वो बोल रहा है कि मिनिमम वो कितने डिस्टेंस तक जा सकते हैं। बोलो क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? तो चलो यहाँ पे मैं ड्रॉ करता हूँ, क्या कर देता हूँ, मान लेते हैं यह है हमारा एक इलेक्ट्रॉन, इधर है एक इलेक्ट्रॉन, इन दोनों को भी वेलोसिटी दी गई थी, ठीक, भी वेलोसिटी दे के रिलीज किया गया। जब हम रिलीज किए कुछ टाइम बाद ये दोनों क्या हो जा रहे हैं, एक मिनट अपना पोजीशन चेंज करके बनाते हैं। ये मान लेते हैं यहाँ पे आ जा रहा है, अगर इसको मैं वन बोलूं, इसको टू, ये सब हमारे क्या है, इलेक्ट्रॉन्स हैं। भी की वैल्यू हमें दिया हुआ है, कुछ टाइम बाद यहाँ पे आ जा रहा है। इसके बाद ये रिपेल करना चालू होगा तो बोल रहा है कि मिनिमम कितना डिस्टेंस आएगा, मैं मान लेता हूँ मिनिमम कितना आएगा आर, तो हमसे यही आर की वैल्यू पूछ रहा है। बोलो पहले क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? क्वेश्चन देखो समझ जाओगे, वर्क पावर energy लगा के तुरंत इसको आप कर लोगे। क्या क्या दिया है यहाँ पे, जो वेलोसिटी दी है भी वो हमको दिया हुआ है टेन के पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड। अब यार इलेक्ट्रॉन का है, हमें समझ में आया कि यार हम क्या करें, तो तुरंत मेरे दिमाग में आया कि जब भी वेलोसिटी आई है मतलब काइनेटिक energy तो रही ही रही होगी, इलेक्ट्रॉन है उसका मास भी होता है, मूव कर रहा है कोई भी पार्टिकल। इसके बाद जब यहाँ पे रिपेल चालू हुआ तो हमारी potential energy आएगी कि नहीं, जरूर आएगी। तो यहाँ पे जो हमारी ये पूरी काइनेटिक energy होगी वो Electric Potential Energy में कन्वर्ट हो जाएगी। बस यही कॉन्सेप्ट लगाना था और आंसर तुरंत हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ क्या है, let R is closest distance, इससे पास नहीं आ सकते, ठीक, आर is closest distance. शुरू करें सॉल्व करना, पूरा लिखें कि आप समझ गए। अगर मैं डायरेक्ट काइनेटिक energy लिखूं तो आप बताओ यहाँ पे जो इस डिस्टेंस पे हमारा जो टोटल काइनेटिक energy है ये हमारा किसके बराबर होगा, जो हमारा टोटल काइनेटिक energy है ये हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, electric potential energy, electric potential energy होगा कि नहीं? अब हमें याद है, हाँ ये तो बिल्कुल होगा। अब दोनों की वेलोसिटी है तो चलो हम लिखते हैं कितनी काइनेटिक energy थी, हाफ एम we square. देखो कितना इजी क्वेश्चन है, तुरंत हो गया, आप कुछ करना ही नहीं है। Half M V square equal to, हम इलेक्ट्रॉन के मास है ना तो एम ई कर देते हैं, एम ई इक्वल टू, अब potential energy क्या होती है, K Q into Q into Q, दोनों इलेक्ट्रॉन है सेम रहेगा, डिवाइडेड बाय इनके बीच जो क्लोजेस्ट डिस्टेंस आएगा कितना होगा इनके बीच closest distance, K Q Q by R. बोलो समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन मैंने पिछले भी सेशन में आपको बताया था और इसको याद रखना 9.1 इंटू टेन के पावर माइनस थर्टी वन के जी होता है। और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन होता है 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलम्स। याद है कि भूल गए? अब बस इसमें वैल्यू पुट करनी है, सारा आपको एक समझ में आ जाएगा। हमसे क्या पूछा है, आर, तो चलो आर इक्वल टू, ये देखो half M V square half half zoom के पूरा हो जाएगा और हाफ हाफ कैंसिल हो जाएगा। तो हमें आर की वैल्यू चाहिए, के की वैल्यू हम पुट करें one by four pi epsilon naught into Q, Q क्या हो जाएगा, क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाई, ये देखो हाफ हाफ जुट के पूरा हो जाएगा, यहाँ पे आएगा mass of electron into V का स्क्वायर। बोलो समझ में आया कि नहीं? इनके बीच हमें डिस्टेंस चाहिए आर, तो हम कैसे निकालेंगे, one by four pi epsilon की वैल्यू नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, अब तो यार कैलकुलेशन है, डिवाइडेड बाई चार्ज कितना है वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन, इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाई यहाँ पे क्या है mass of electron into velocity, mass of electron कितना है नाइन पॉइंट वन इंटू टेन के पावर माइनस थर्टी वन के जी, सारी यूनिट एसआई में है। वेलोसिटी कितने स्पीड से आ रहा है, टेन के पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड से जा रहा है। ठीक है, बोलो समझ में आया कि नहीं? इसका स्क्वायर जब इसको सॉल्व करोगे, मैं डायरेक्ट सॉल्व करके वैल्यू लिखा उसको पुट कर देते हैं, आप वेरीफाई करना। जो एक क्लोजेस्ट डिस्टेंस आएगा R equal to two point five three into ten के पावर माइनस टेन मीटर, और एक मीटर में कितने अगस्त, एक एंगस्ट्रॉम में कितने मीटर, याद है भूल गए, एक एंगस्ट्रॉम इक्वल टू टेन के पावर माइनस टेन मीटर होता था कि नहीं। मैं इसकी जगह एक एंगस्ट्रॉम लिख सकता हूं। तो अगर कभी आंसर आपको एंगस्ट्रॉम या माइ-, माइक्रोन वो सब में पूछे तो लिख लेंगे कि नहीं, आसानी से लिख लेंगे। नहीं आता आप यूनिट एंड डायमेंशन जाइए क्लास इलेवंथ में देखिए, वहां पे सारी वैल्यू आपको सिखाई गई है।
तो ये रहा इसका आंसर। अगर कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछे, बस एक कॉन्सेप्ट लगाना, कंजर्वेशन ऑफ energy लगाना है। जो हमारी काइनेटिक है पोटेंशियल में कही है, कौन से पोटेंशियल, Electric Potential Energy, और उसका क्या है डिफरेंस। I hope आपको समझ में आ गया होगा। ये रहा Electric Potential Energy के बारे में। अगले सेशन में हम डायपोल का Electric Potential Energy कैसे होता है उसको एक सेपरेट लेक्चर में कवर करेंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको उसका सोल्यूशंस प्रोवाइड करूंगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Gmail आईडी का लिंक अटैच करता हूं, आप वहां से मुझे मेल कर सकते हो। कुछ भी डाउट है मैं वहां पे आपको क्लियर करूंगा, या कोई क्वेरी है आप वहां पे पोस्ट कीजिए, आपको उसका सोल्यूशंस मिल जाएगा। इसके अलावा अगर जो कुछ मैं यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ इसका नोट्स चाहिए, टेलीग्राम ग्रुप है, आप जाइए वहाँ पे जो कुछ मैं यहाँ लिखता हूँ लेक्चर खत्म होने के बाद वहाँ पोस्ट करता हूँ, उसको डाउनलोड कर लीजिए और अपना खुद का नोट्स बनाइए। तो ये रहा आज का सेशन। कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो आपको कैसा लग रहा है, समझ में आ रहा है कि नहीं, क्योंकि जब तक आप लोग फीडबैक नहीं दोगे हमको नहीं पता चलेगा कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। तो इसलिए फीडबैक दीजिए और यार अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि जितना ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा उतना बेटर होगा। देखो यार, इतना मैं आप लोगों के लिए मेहनत करके कंटेंट बनाता हूँ और आपको यकीन नहीं हो, आप इंडिया की कोई भी टॉप कोचिंग उठा लेना, यही कंटेंट डिलीवर करते हैं, क्योंकि यही तो सिलेबस है यार। जिस बुक से वो लोग सिखाते हैं वही बुक से मैं आपको सिखा रहा हूँ। देखो मैं कोई नया नहीं कर रहा हूँ, सारी चीजें बुक में ऑलरेडी लिखी हुई हैं, बस उसी को मैं इजी वे में आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं और कुछ नहीं, कोई किसी की थ्योरी नहीं है, ठीक है। बहुत लोग बोलते हैं बस अगर आप बुक पढ़ के समझ जा रहे हैं तो आपको देखने की कोई जरूरत नहीं, लेकिन आपका टाइम रिड्यूस हो इसलिए ऐसा मैं आपको ये सब वीडियो बना के तीन तीन चार चार बुक से रेफरेंस लेके तब आपको ये सब सारा कंटेंट प्रोवाइड करता हूँ। अगर आप फिजिक्स हमारे चैनल से स्टडी कर रहे हैं, आपको पता ही होगा कि जो भी एग्जाम हो, चाहे नीट हो, JEE हो या कोई भी बोर्ड हो, स्टेट बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, सारे क्वेश्चन हमारे नोट से ही आते हैं। आपको यकीन ना हो, क्लास अलेवंथ में मैंने जितना कवर किया था, नीट और JEE 2024 में जो क्वेश्चन आए हैं वो नोट से ही आए हैं। और मैं फिर से बोल रहा हूँ, तो अभी 2025 में जो एग्जाम होगा, नीट हो, JEE हो या आप क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम दोगे, देख लेना इस नोट्स के बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। मैं अभी से इसकी गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आप हमारे चैनल से फिजिक्स स्टडी कर रहे हैं, बेफिक्र होकर पूरा देखिए, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ फिजिक्स में आपका एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं रुकेगा। बस आप इसको देखिए, अच्छे से रिवाइज कीजिए, समझिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आप अपनी टेक्स्ट बुक लगाइए और इसके बाद आप नीट या JEE का जो प्रिपरेशन कर रहे हो, दोनों बुक का पीवाईक्यू लगाइए 4 से 5 बार, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा। यही है इसका मूल मंत्र, ठीक। तो चलिए इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, रिवाइज करें। Thank you.